Welcome back friends, तो मैं फिर से आप लोग के लिए एक windows 11 का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकते हैं। आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे, how to enable remote desktop in Windows 11 system. तो देखिए remote desktop को कैसे एनेबल करते हैं windows 11 सिस्टम में, तो मैं आज आप लोग के लिए डिटेल्स में शेयर करूंगी। सो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। यहाँ पर मैं आप लोग के लिए बहुत सारा मेथड दिखाऊंगी, जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगती है आप उस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग वीडियो देख के चले जाते हो, सब्सक्राइब नहीं करते, सो प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। एंड यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview question answer भी मिल जाएगा। एंड लाइक एंड शेयर जरूर करिए इस वीडियो को देखने के बाद। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे एनेबल करेंगे remote desktop को। तो इसके लिए यहाँ पर मैं फर्स्ट जो मेथड आप लोग के लिए शेयर करूंगी, जो देखिए सेटिंग्स को आप ओपन करना पड़ेगा। जो देखिए फाइनली सेटिंग्स ओपन हो चुका है। देन उसके बाद आप पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए remote desktop का एक ऑप्शन दिखाई दे रही है। जस्ट यहाँ पर remote desktop में आप क्लिक करिए। Remote desktop में क्लिक करने के बाद यहाँ पर by default remote desktop off है, तो यहाँ पर आपको ऑन करना पड़ेगा। ऑन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक विंडो ओपन हो रही है, जो देखिए Enable remote desktop. जस्ट यहाँ पर आपको कॉन्फर्म बटन में क्लिक करना पड़ेगा। कॉन्फर्म बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर remote desktop एनेबल हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए पीसी नेम, जो भी आपका पीसी नेम है यहाँ पर शो हो जाएगा। देन उसके बाद थर्ड नंबर ऑप्शन क्या है, जो देखिए remote desktop यूजर। अगर आप यहाँ पर remote desktop यूजर में क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक छोटा सा विंडो ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ से आप पर्टिकुलरली यूजर को ऐड कर पाएंगे। जो देखिए ऐड कैसे करेंगे, जो देखिए ऐड का ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर ऐड बटन में क्लिक करने के बाद आपके सामने जो देखिए सिलेक्ट यूजर का ऑप्शन आ जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी आप यूजर नेम यहाँ पर टाइप करेंगे, टाइप करने के बाद चेक नेम में क्लिक करिए। चेक नेम में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फुल कंट्रोल देना पड़ेगा। तो देखिए अगर आप यूज़र को ऐड करना चाहते हैं तो इस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे होंगे जो यूज़र को मैं ऐड नहीं करूंगी तो आप इस ऑप्शन को टोटली कैंसिल कर दीजिए। तो देखिए ये मेथड टोटली कंप्लीट हो चुका है। जो देखिए ये है फर्स्ट मेथड। देन उसके बाद हम लोग सेकंड मेथड क्या है तो चलिए देखते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आपको control panel को ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ से मैं control panel को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर फाइनली देख पा रहे हैं जो देखिए control panel ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए सिस्टम में, जो देखिए ये है टोटली सिस्टम का ऑप्शन। जस्ट यहाँ पर आपको सिस्टम में क्लिक करना पड़ेगा। सिस्टम में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए अबाउट का ऑप्शन आ जाएगा, जो देखिए सिस्टम अबाउट। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए एडवांस सिस्टम सेटिंग। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर लास्ट जो टैब दिखाई दे रही है ये है रिमोट का टैब। जस्ट यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। रिमोट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन शो करी है यह है रिमोट असिस्टेंट। तो देखिए allow remote assistant connection to this computer, just यहाँ पर चेक मार्क होना चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पर remote desktop का ऑप्शन है, जो देखिए अगर इनकेस आपके केस में यहाँ पर डोंट अलाउ है तो यहाँ पर अलाउ बटन में आप जरूर क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर जो छोटा सा एक चेक मार्क है इसको भी आप चेक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर अप्लाई एंड ओके बटन में प्रेस कर दीजिए। जो देखिए इस मेथड से भी आप remote desktop को एनेबल कर पाएंगे windows 11 सिस्टम में। जो देखिए यहाँ पर मैं फर्स्ट एंड सेकंड मेथड दोनों ही आप लोग के लिए शेयर कर चुका हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग थर्ड नंबर मेथड देखते हैं। तो चलिए इसके लिए मैं यहाँ पर ओपन करूंगी cmd। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए कॉमन फॉर्म दिखाई दे रही है, जस्ट यहाँ पर आपको cmd ओपन करना पड़ेगा, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा, जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद फाइनली देख पा रहे हैं जो देखिए यहाँ पर कॉमन फॉर्म ओपन हो चुका है एडमिनिस्ट्रेटर। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ कमांड अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो देखिए ये है टोटली कमांड। अगर आप इस कमांड को नोट डाउन करना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लीजिए, तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। तो मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं इस कमांड को देने के लिए। तो देखिए ये है टोटली कमांड, तो मैं इस कमांड को टोटली कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पर cmd में पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एंटर बटन को प्रेस करना पड़ेगा। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए द ऑपरेशन कंप्लीट सक्सेसफुली। जो देखिए फर्स्ट जो कमांड है ये टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद सेकंड कमांड क्या है, जो देखिए windows firewall रूल। अगर आप इस कमांड को देना चाहते हैं तो ओके, नहीं तो आप इस कमांड को स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल आप लोग के लिए एक बार दिखाई देता हूँ। जो देखिए इस कमांड को मैं टोटली कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं cmd में पेस्ट करता हूँ। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए अपडेट 3 रूल्स एंड ओके, जो देखिए यहाँ पर टोटली कंप्लीट हो चुका है एंड यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया है। जो देखिए अगर आप सोच रहे होंगे जो cmd से कैसे इनेबल करेंगे remote desktop को, तब आपको इन दोनों कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा, तभी remote desktop आप देखेंगे ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाएगा। देन उसके बाद मैं इसको टोटली क्लोज कर देता हूँ। देन उसके बाद हम लोग फोर्थ नंबर मेथड को देखते हैं। तो देखिए अगर आप सोच रहे होंगे जो powershell के थ्रू कैसे remote desktop को इनेबल करेंगे, तो चलिए मैं आज आप लोग के लिए वो भी शेयर कर देता हूँ। तो देखिए इसके लिए मैं यहाँ पर सर्च करूंगी powershell। तो जस्ट यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखिए powershell, P O R W E R, PowerShell। Just यहाँ पर आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ओपन करना पड़ेगा।
देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए पावर शेल ओपन हो चुका है, बट यहाँ पर आपको कुछ कमांड ऐड करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए कमांड है ये, तो देखिए अगर आप इस कमांड को नोट डाउन करना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लीजिए, तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। तो यहाँ पर मैंने कॉपी कर लिया है। देन उसके बाद पावर शेल में पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एंटर बटन को प्रेस करना पड़ेगा। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ये भी टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको सेकेंड जो कमांड है जो देखिए ये है टोटली कमांड firewall रूल। अगर आप इस कमांड को देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो आप इस कमांड को टोटली स्किप कर सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। देन उसके बाद यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करता हूँ। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करता हूँ। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर फाइनली टोटली कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं फाइनली पावर शेल को क्लोज कर लेता हूँ। क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ और भी कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा। अगर आप कस्टमाइजेशन नहीं करेंगे तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती हैं। तो कहाँ पर कस्टमाइजेशन करेंगे, तो इसके लिए मैं यहाँ पर फिर से मैं सर्च बटन में जाता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको control panel में जाना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर फाइनली control panel ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा network & sharing center में। तो देखिए ये है network sharing center. देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा change advance sharing setting. Just यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए public, private and all network का ऑप्शन दिखाई देगा। तो देखिए यहाँ पर तीनों ऑप्शन है, तो मैं आप लोग के लिए स्टेप बाय स्टेप शेयर कर देता हूँ। जो देखिए यहाँ पर प्राइवेट में अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सिस्टम में टर्न ऑन नेटवर्क डिस्कवरी ये एनेबल होना चाहिए। एंड इसी तरह यहाँ पर turn on file and printer sharing भी एनेबल होना चाहिए। देन उसके बाद आप चेक सेटिंग्स में क्लिक कर दीजिए। जो देखिए सेव सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद ये टोटली कंप्लीट हो जाएगा। देन उसके बाद आपको फिर से चेंज शेयरिंग ऑप्शन में आपको जाना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए गेस्ट ऑन पब्लिक, तो यहाँ पर भी आपको turn on network discovery and turn on file and printer sharing में आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेव चेंजेस में क्लिक करना पड़ेगा। सेव चेंजेस में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से चेंज एडवांस शेयरिंग सेंटर में क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं लास्ट ऑप्शन है ऑल नेटवर्क। ऑल नेटवर्क में यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। Turn on sharing so anyone with network access can read and write files in the public folder. Then उसके बाद यहाँ पर फाइल शेयरिंग में use 128 bit encryption to help protect file sharing connection recommended. Then उसके बाद यहाँ पर आपको टर्न ऑन पासवर्ड प्रोटेक्शन शेयरिंग यहाँ पर एनेबल होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन देख लिया है। देन उसके बाद फाइनली सेव सेटिंग्स में मैं क्लिक करता हूँ। तो इसी तरह यहाँ पर आप तो यहाँ पर एक सिस्टम है, तो देखिए आप थोड़ी देर के बाद हम लोग और भी एक सिस्टम को remote desktop लिए एनेबल करेंगे। तो देखिए उस सिस्टम में भी remote desktop एनेबल होना चाहिए। एंड इसके साथ यहाँ पर जो देखिए चेंज सेटिंग्स में जाके यहाँ पर turn on the network discovery and turn on the file printer sharing and others जो भी यहाँ पर ऑप्शन एनेबल किए हैं उस सिस्टम में भी होना चाहिए। अगर वहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम है, नहीं तो मान के चलिए ये ऑप्शन डिसेबल है, तो देखिए कभी भी आप remote desktop को एनेबल नहीं कर पाएंगे। जो देखिए इस सिस्टम में भी कर रहे हैं तो यहाँ पर भी एनेबल होना चाहिए एंड उस सिस्टम में भी एनेबल होना चाहिए। देन उसके बाद मैं यहाँ पर control panel में आता हूँ। control panel में आने के बाद यहाँ पर आपको और भी एक कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा। कस्टमाइजेशन कहाँ पर करेंगे, जो देखिए windows defender firewall में। कोई कोई टाइम में defender Windows defender firewall block कर देती है, तो देखिए यहाँ पर हम लोग डिफेंडर को क्लोज कर देंगे। जो देखिए विंडोज डिफेंडर, जस्ट यहाँ पर आपको टर्न ऑन विंडोज डिफेंडर में क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद turn off Windows Defender firewall not recommended and turn off Windows Defender firewall not recommended, इन दोनों में आप चेक करिए। देन उसके बाद जस्ट पर ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए private network and guest and public network दोनों में क्रॉस है आ चुका है, जो देखिए रेड कलर में, इससे पहले ग्रीन कलर में शो कर रही थी। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी सेटिंग्स था यहाँ पर हम लोग ने टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं फाइनली क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखते हैं जो फाइनली remote desktop एनेबल हुआ है कि नहीं, एक बार चेक करके देखते हैं। तो चलिए इसके लिए यहाँ पर मैं सर्च बटन में जाता हूँ। सर्च बटन में जाने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा remote desktop connection, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। नहीं तो आप आरडीपी भी सर्च करेंगे तो आपको इजीली मिल जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर finally remote desktop connection open हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए शो ऑप्शन का दिखाई दे रही है, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने और भी ऑप्शन दिखाई देगा। जस्ट यहाँ पर आपको उस सिस्टम का आईपी एड्रेस प्रोवाइड करना पड़ेगा। जो देखिए उस सिस्टम का जो आईपी एड्रेस है one ninety two one sixty eight one zero six one thirty and उस सिस्टम का यूजर नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर दोनों ही यहाँ पर अवेलेबल है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए बहुत सारा टैब दिखाई दे रही है। अगर आप कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो इजीली यहाँ से कस्टमाइजेशन कर पाएंगे। तो फिलहाल मैं यहाँ पर कोई भी कस्टमाइजेशन नहीं कर रहा हूँ, जो भी बाई डिफॉल्ट है मैं उसको रखता हूँ। देन उसके बाद आप कनेक्ट बटन में क्लिक करिए। कनेक्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यूजर नेम शो करिए एंड उस सिस्टम का यहाँ पर पासवर्ड प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगर आप पासवर्ड प्रोवाइड नहीं करेंगे तो आप कभी भी एनेबल नहीं होगा remote desktop connection. तो चलिए यहाँ पर उस सिस्टम का जो भी पासवर्ड है मैं यहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर ओके बटन में क्लिक करता हूँ। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए remote desktop connection का एक छोटा सा सर्टिफिकेशन आएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए फाइनली यहाँ पर remote desktop connection successfully ऑन हो चुका है एंड यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया है। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा जो कैसे remote desktop connection को एनेबल करते हैं windows 11 सिस्टम में स्टेप बाय स्टेप। एंड अगर आप सोच रहे होंगे जो डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं remote desktop को, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं क्रॉस का आइकॉन है, जस्ट यहाँ पर क्लोज बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए finally remote desktop connection close हो चुका है। आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा जो कैसे remote desktop connection को एनेबल करते हैं windows 11 सिस्टम में स्टेप बाय स्टेप। अगर आप लोग का कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी डाउट आ रही है, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर रिप्लाई कर दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। तो देखिए मैं आप लोग के लिए एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, जो देखिए कोई कोई टाइम में windows firewall ब्लॉक कर लेती है, तो इसके लिए remote desktop connection enable नहीं होती है। अगर इनकेस ऐसा आती है तो प्रॉब्लम, तो आप windows firewall को एक बार ब्लॉक कर लीजिए। ब्लॉक करने के बाद आप एक बार ट्राई करके देखिए, जो देखिए सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and T one question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक एंड शेयर कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए एंड दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से एक फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो ज़रूर आप फॉलो कर लीजिए। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक पे मैं इसका लिंक दे दूंगी, तो वहाँ पर भी मैं बहुत सारा इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा। अगर आप लोग windows 11 के ऊपर अगर आप और भी डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो यहाँ पर पहले से अवेलेबल है। एट windows 11 के ऊपर मैं एक प्लेलिस्ट क्रिएट किया हूँ, जो देखिए आप प्लेलिस्ट में जाकर भी windows 11 का ट्यूटोरियल देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट 19 वीडियो अवेलेबल है, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा।